Hello friend, welcome to my channel Priya's beauty parlour and beauty tips. कैसे हो आप सब? गाइस, अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और प्लीज़ लाइक, वीडियो देखने से पहले प्लीज़ लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोग का एक लाइक हम लोग को उत्साह बढ़ाता है और प्रेरित करता है कि हम आगे भी हम लोग मेहनत करें, वीडियो बनाएं। तो गाइस आप देख सकते हैं ये इनका हम हेयर कट करेंगे। उन्होंने पहले बोला कि हाँ टू स्टेप ही करना है, तो पहले टू स्टेप करेंगे। उनके बाल बहुत ही ज़्यादा गंदे थे, इस वजह से आपको शायद कटिंग में थोड़ा प्रॉब्लम दिखे। इन्होंने हेयर वॉश के लिए हम लोग अलग से चार्ज लेते हैं जब हेयर वॉश करते हैं, तो ये अलग से चार्ज नहीं देना मांग रही थी। और बाल भी बहुत गंदे थे, उन्होंने बोला ऐसे ही काट दीजिए मेरे ऐसे ही बालों पे, टच भी नहीं किया जा रहा था, इतना ज़्यादा गंदे हो गए, चिपचिपे बाल थे। तो एक तरफ से ये भी हो गया कि <laughs> गंदे बालों पे आप हेयर कट कैसे कर सकते हो। तो बस सबसे पहले हमने बालों को हल्का हल्का सेट किया है। और ये बाद में बोल भी रही थी इनका हाईलाइट हेयर भी मत काटिए। अब आप देख सकते हो कि अगर हेयर हाईलाइट हेयर है और वो रफ़ हैं तो आपको काटना तो पड़ेगा ही ना। अब यहाँ देख डायरेक्ट हमने पहले सबसे पहले अच्छे से फॉर्म किया था, कटिंग सीट लगा दी और cutting sheet use and throw भी रखते क्योंकि कोरोना की वजह से, लेकिन उन्होंने बोला नहीं आप जो सब यूज़ करते हैं आप वही भी यूज़ कर लीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तो हम लोगों ने यही यूज़ करा क्योंकि यूज़ एंड थ्रो का भी चार्ज नहीं देना मांग रही थी और बहुत ज़रूरतमंद थी, तो मुझे लगा ज़्यादा वो भी नहीं। और प्राइस भी इन्होंने बहुत ही कम दिया था। और ये देख सकते हैं हम। फिर उसके बाद हम स्ट्रेट हेयर कट पार्टिंग करेंगे और बीस बीस से बाल उठाएंगे और फिर हेयर कट कर देंगे। ये आपको एक अलग सा कटिंग देखने को मिलेगा, एक नया तरीका, क्योंकि ऐसे हमारे तो स्टेप हो जाता है। ऐसे बहुत ज़्यादा गंदे थे तो पार्टिंग करने में कभी मन नहीं कर रहा था। ये होता है ना कि क्लाइंट आप कैसे भी आ सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सब ऐसे हो, तो इस चीज़ का भी ध्यान देना पड़ता है। तो आइए आपका आपके ऊपर रहता है कि आपको कैसे किसको हैंडल करना है, क्योंकि क्लाइंट हर तरह के आते हैं, तो इस हिसाब से हम ये करेंगे। और ये पहली बार ही आई थी और फिर बोले नेक्स्ट टाइम आएंगे तो हेयर वॉश करके आएंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं। फिर हमने दूसरी तरफ बाल उठाए, पहले एक साइड किया, फिर दूसरा कट किया, फिर इधर की साइड किया, फिर कट किया। तो इस तरह हम कटिंग करेंगे। इन्हीं के बालों पे हम गाइस दो तरह के हेयर कट आपको बताएंगे, तो नेक्स्ट वीडियो भी देखना मत भूलिएगा। और जैसे कि उन्होंने पहले पहले बोला टू स्टेप, उसके बाद बोला कि थ्री स्टेप, तो उस तरफ़ का भी मैंने हेयर कट किया तो आप देख लीजिएगा कि कैसे हेयर कट किया है। और गाइस आप लोग ज़रूर लाइक कर दिया करिए और कमेंट बॉक्स ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको सही मिल रही कि नहीं, क्योंकि मेरा फ़ोन भी बीच से ब्लैक हो गया, से गिर गया था और स्क्रीन में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ गई है तो कभी कभी दिक्कत हो जाती है। मुझे तो हम बना देते हैं वीडियो, मगर मुझे क्लियर समझ में नहीं आता कि कैसे आप लोग को वीडियो मिल रही कि नहीं। बस काम चल रहा है। और अभी मैं नया फ़ोन नहीं ख़रीदना चाह रही और ख़रीदूँगी तो आप लोग को वो भी आप लोग के साथ शेयर करूँगी। और जान रहे हैं कि कोरोना का टाइम दो साल से बहुत परेशान किया सब सभी लोगों को और सब लोग डरते हैं अभी भी। जैसा कि सुनाई दे रहा है कि तीसरी लहर भी आएगी तो आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान रखें और अनजाने लोगों का हो सके जो बाहर से उनको तो मत ही करिए तो ज़्यादा अच्छा है। ऐसी ही बगल की हैं और मगर आई हैं पार्लर में, पहली बार hair cutting मेरे पार्लर में आई है कराने के लिए और बहुत कम ही कुछ ना कुछ कराती हैं ये। तो इस तरह आप देख सकते हैं। तो हमने आगे से इन्होंने बोला कि बस थोड़ा सा करिए तो आगे के पार्टिंग करके हम देखिए फिंगर के फोल्ड करेंगे और सीज़र को बराबर में चला देंगे। ठीक है? और यहाँ मैं गई थी बालों को बाहर फेंकने क्योंकि नीचे गिर जाता है और पार्लर मेरा बहुत बड़ा नहीं है, छोटा ही है। तो इसी में मैं अपने वीडियो को भी बनाती हूँ और काम भी करती हूँ। और रेंट पे है तो मैं ज़्यादा पैसा नहीं खर्चा करना चाह रही इससे ज़्यादा, क्योंकि यही मेरे लिए बहुत महँगा है, क्योंकि हर साल दस परसेंट बढ़ जाता है। पानी का अलग से पैसे देने पड़ते हैं, अलग से चार्ज होता है पानी का भी, और जो साफ़ सफ़ाई वाला स्वीपर आता है वो, और जो मैंने खुद भी लगाया पर्सनली पार्लर के लिए, उसका चार्ज अलग। तो इस तरह हो जाता है काफ़ी, और दस परसेंट बढ़ता ही रहता है तो इसलिए हम ज़्यादा पार्लर पे पैसे लगाने की नहीं सोचते, क्योंकि पानी का कनेक्शन भी हमने खुद किया तो बीस पच्चीस हज़ार उसमें भी लग गया था। कनेक्ट दूर था पानी का तो सारा कुछ लेके काफ़ी ज़्यादा पड़ गया था। तो इस तरह का भी दिक्कतें सहना पड़ता है। बहुत कम ही लोग को हर सुविधा मिलती है रेंट पे अगर आप ले रहे हो तो कोई भी चीज़, चाहे आप रहते हो, चाहे शॉप के पर्पज़ से लेते रहो तो बहुत कम लोग को मिलता है। तो इस तरह हम ज़्यादा बात आपको बताने लगे, उसके लिए सॉरी, क्योंकि आप भी मेरे फैमिली मेंबर हो, जितने भी सब्सक्राइबर हैं, इसलिए मुझे लगता है आप तक बात पहुंचानी चाहिए। मेरी तरह और लोग भी होंगे, कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको इसलिए बताती हूँ जिससे कि आपको कुछ सीख मिले, कुछ समझ सके आप, इसलिए बस आप लोग के साथ शेयर कर दिया। तो इन्हीं का दूसरा वीडियो मैं फिर अपलोड करूँगी, ठीक है? और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कैसा लगा आपको हेयर कट बताइएगा। Bye bye.